बिस्मिल्ला इर्मान इरहीम असलाम अलेकूम कैसे हैं आप सब उमीद है आप सब ठीक ठाक होंगे अल्दा के फजल से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूं तो आज हमारे किचन में जो है वो बन रहा है स्मोकी भरता बैंगन का भरता तो सबसे पहले हम अपनी रेसिपी में जुल पर नुड़न के तरह को बता दूंगी इंग्रेडियंट इन ग्रेडियंट इस तरह है मैंने बेंगन ले लिए था उनकी क्लिपा इसको चूले पर रखके नहीं चला लिया और उसकी स्किन पील ऑफ करके इस तरीके से जो है वह मैंने चंब से उसको मेंस कर दिया इसके लावा मुझे चाहिए है मेडियम साइस का एक मेडियम से भी बलके छोटा एक प्याज तोड़ा सा गरब मसाला कॉरियंडर पाउडर नमक तोड़ी से सुर्ख मिर्च हल्दी और तोड़ा सा साबुज जीरा इसके लावा हमें चाहिए दो टेमाटर छोटे से और जलती हैं लेकिन बहारी मिर्चेस वगया नहीं तो सबसे पहले मैंने फ्राइब पैन जो है रख दिया था और इसके अंदर मैंने ओल रख दिये तो इसके अंदर हम एड करेंगे टिमाटर और उसको हलका सा ट्रांसपेरेंट कर लेंगे प्याज हमारा ट्रांसपेरेंट हो तो इसके अंदर जो है हम लोग एड कर देंगे इस मरहले में टिमाटर को टिमाटर हम इसमें आज कर देंगे तरह प्यास को हमने जलाना नहीं जिस अलका सा कांसटरें करना है जलेंगे और अगर प्यास भी जल गया तो इसका फ्लेवर भी खराब हो जाएगा इस तरीके से अब हम इसके अंदर जो है वो एड कर देंगे सारे स्पाइसिस को यह बहुत ही असान और चटपट सी बनने वली रेचिपी है मसाले को जो हो ची तरह से हम भूनाई कर लेंगे उसमें तोड़ा सा पानी आड करेंगे जब तक हम इसको जो है वो तिमाटरों को नरम करते हैं फिर में आप से मिलके हो जी तो हमारा मसाला यहां पर जो आप चीतरह से बून चुका है ओपर जो और प्रिक्वेर्व हो गया है इस मरहले पे जो हो मैं आड करूंगे है इसमें आ है और मैंने थाय आ एंगन को पीर तों तैंग पर घूयक है घृ की टरह से इसमें आड़ कर दूए यह बैंगन का जो भरता है आप जुरूर ट्वाइ कीजिए यह बहुत मज़े का बनता है और इसका जो फ्लेवर है वो बार्बी क्यू के जिसरा बार्बी क्यू कर हम तिक्का खाते हैं या बार्बी क्यू खाते हैं तो उस तरह से जो है वो आता है तो इसके अंदर अब हम एड़ कर देंगे धनिये को जी तो हमारा बहुत ही मज़िदार जो बैंगन का भरता है वो तियार है उमीद है आपको यह रेसिपी पसंद आई होगी नेक्स वीडियो में आपसे मुलाकात होगी तब तक अपना बहुत जादा ख्याल रखीएगा एंड प